नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये पत्ता गोभी लगभग अभी 50 से 55 दिनों की हो गई है। पिछले वीडियो में हमने रोपाई के 30 से 35 दिनों तक पत्ता गोभी की जानकारी दी थी। इस वीडियो में हम 30-35 दिनों के बाद की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, पत्ता गोभी 50 से 55 दिनों के हिसाब से बहुत ही अच्छी ग्रोथ में है और बहुत ही अच्छी कंडीशन में है। इसकी कलर बहुत ही अच्छी है और चमक भी बहुत ही अच्छी है। इसका वजन भी लगभग 800 से 1 किलोग्राम के आसपास हो चुकी है और लगभग लगभग यह पौधा 8 से 10 दिनों में पहली कटाई के लिए तैयार हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, रोपाई के 30 से 35 दिनों के बाद से इस पर क्या-क्या किया गया है उस पर डिटेल से चर्चा करते हैं। दोस्तों पत्ता गोभी में 30 से 35 दिनों के बाद खाद का विशेष महत्व होता है, क्योंकि इसी समय पौधे ग्रोथ करते हैं और यही समय होता है जब पौधे अपना ग्रोथ करके अपनी दशा तय करते हैं। इसी समय पता चलता है कि उत्पादन हमारी कितनी आ सकती है और कितना आने की संभावना होती है। तो इस समय हमें पौधों को संतुलित खाद देने की आवश्यकता होती है। तो इसके लिए हम प्रति एकड़, अगर आप बिना ड्रिप की खेती कर रहे हैं तो 15 किलो नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है, 15 किलो पोटास की आवश्यकता होती है, 20 किलो फास्फोरस की आवश्यकता होती है। अगर आपके पास उपलब्ध है तो 2 से 3 किलो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स, जिसमें आप सागरिका का भी यूज़ कर सकते हैं या कोई भी बायोवीटा वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मिलाकर आप पौधे में डालिएगा तो पौधे अच्छे ग्रोथ करते हैं। ड्रिप से आप जीरो बावन चौंतीस और उन्नीस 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 को 5 से 6 दिनों के अंतराल में कंटिन्यू चलाते रहिएगा। इससे पौधों को नाइट्रोजन के साथ साथ फास्फोरस और पोटेशियम की भी मात्रा उपलब्ध हो जाती है, जिससे पौधे अच्छे ग्रोथ करते हैं और उसकी जो अनुवांशिक विकास होती है बहुत अच्छे से होती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसके उपयोग से पत्ता गोभी का जो वज़न होता है वो अच्छे से सेट होता है और उसका वज़न में जो वृद्धि होती है बहुत ही अच्छी होती है। तो आप भी जीरो बावन चौंतीस के साथ साथ उन्नीस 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 का भी उपयोग कर सकते हैं। पत्ता गोभी में 40 से 45 दिनों की अवस्था जब हो जाती है तो बोरोन और कैल्शियम का स्प्रे ज़रूर करना चाहिए। कम से कम एक स्प्रे तो ज़रूर करें। इससे होता क्या है कि जो पत्ता गोभी फटने की शिकायत आती है वह रुक जाती है। दूसरी ये होती है कि पत्ता गोभी का जो सर होता है वो अच्छे से बंधता है और इसकी जो वज़न होती है वो बढ़ जाती है।
साथ ही साथ इसकी चमक भी बहुत अच्छी होती है, क्वालिटी भी बेहतर नज़र आती है। तो आप बोरोन और कैल्शियम का स्प्रे ज़रूर करें। अगर आप स्प्रे के रूप में टॉनिक वगैरह डालना चाहते हैं तो आप ईसावियान, फैंटेक या बायोविटा जैसी अच्छी कंपनियों का भी चयन कर सकते हैं। इसे आप बोरोन और कैल्शियम के साथ मिलाकर भी स्प्रे कर सकते हैं। इससे पौधे स्वस्थ, मजबूत और हरे भरे दिखाई देते हैं। साथ ही पत्ता गोभी की जो बंधाई होती है बहुत ही शानदार होती है, तो आप भी इसका स्प्रे कर सकते हैं। दोस्तों, गर्मी की फसल में सिंचाई का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है। अगर आप ड्रिप से खेती कर रहे हैं तो दिन में दो बार ज़रूर सिंचाई करें और वो भी गहरी सिंचाई करें, क्योंकि खेत में पर्याप्त मात्रा में नमी बनी रहना बहुत ही आवश्यक हो जाती है। अगर आप देसी तरीके से खेती कर रहे हैं तो तीन या चार दिनों के अंतराल में सिंचाई ज़रूर करें। खेत में नमी पर्याप्त मात्रा में बनी रहना बहुत ही आवश्यक हो जाती है, क्योंकि सिंचाई की कमी से पत्ता गोभी का वजन कम हो जाता है और उत्पादन में बहुत ही ज़्यादा कमी हो जाती है। तो सिंचाई समय पर ज़रूर करें। पत्ता गोभी में बीमारी की बात करें तो झुलसा और काली सड़न जैसी बीमारियां भी देखने को मिलती है। तो आप इसकी रोकथाम के लिए कॉपर ऑक्सीक्लोराइड और स्ट्रेप्टोसाइक्लिन को दोनों को मिलाकर भी स्प्रे कर सकते हैं, जिससे यह नियंत्रण हो जाती है। कीटकों में इल्ली और रस चूसक कीट भी लगते हैं, तो आप इल्ली के लिए साइपरमेथिन प्रोफेनोफास का भी स्प्रे कर सकते हैं और रस चूसक कीट के लिए आप थायोमिथॉक्सम या इमिडाक्लोप्राइड का भी चयन कर सकते हैं। पत्ता गोभी में आप बीमारी लगने से पहले ही स्प्रे करते रहें। स्प्रे के लिए आप साइपरमेथिन प्रोफेनोफास तीस एम एल और कार्बनडाजाइम मैंकोजेब को तीस ग्राम दोनों को मिलाकर प्रति पंद्रह लीटर पानी में स्प्रे करते रहें। इससे बहुत हद तक कीटकों की समस्या और फंगस लगने की समस्या रुक जाती है। तो आप सस्ती दवाई से ही बड़ी-बड़ी होने वाली समस्याओं को भी रोक सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस समय पत्ता गोभी लगभग कटाई के लिए तैयार हो ही गई है, लेकिन मार्केट में अभी एक से दो रुपए किलो थोक में बिक रहा है। इस हिसाब से पत्ता गोभी में प्रॉफिट नज़र बिल्कुल ही नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, ऐसी स्थिति जब भी आ जाती है तो उसे पंद्रह से बीस दिन तक टाला जा सकता है। उसके लिए आप सिंचाई को रोक दें। सिंचाई को रोकने से क्या होता है कि पत्ता गोभी की जो वृद्धि होती है वह रुक जाती है और पंद्रह से बीस दिनों का समय अतिरिक्त मिल जाता है। इससे मार्केट के उतार चढ़ाव से बचा जा सकता है और रेट अधिक होने पर आप अपनी फसल की कटाई करके थोड़ा अधिक मुनाफा ले सकते हैं। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी किसान भाइयों को बहुत बहुत धन्यवाद।